Hello friends, welcome to CodeMeta channel. आज हम बात करेंगे findindex method की। ये javascript का एक और इम्पोर्टेंट method है जो कि सेम एज find method की तरह काम करता है, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर क्लिक करें। चलिए चलते हैं हम अपने विजुअल code एडिटर की तरफ, जहां पे findindex method को एक विद एग्जांपल चेक करेंगे कि, कि ये किस तरीके से काम करता है and find index find method से ये किस किस तरह डिफरेंट है। हम एक एग्जांपल लेते हैं सबसे पहले एरे का, कॉन्स्ट एरे वन, जहाँ पे एरे में हम नंबर्स को ऐड कर देते हैं one two three four five six seven eight. Okay, इसमें थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं because ये कॉन्फ्लिक्ट हो जाता कभी कभी, थोड़ा सा find नहीं कर पाएगा। नाउ एक अदर वेरिएबल बनाते हैं एरे अपडेटेड वन, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, findindex method के लिए सबसे पहले हम एरे लिखते हैं कि किस एरे में से हम हमें किस एरे का इंडेक्स find करना है। डॉट findindex, जिस तरीके का नाम है इसका काम भी वही है कि ये क्या करेगा, एरे में हम जो भी नंबर find करना चाहते हैं उसका इंडेक्स बताता है कि वो कौन सी पोजीशन के ऊपर एग्जिस्ट करता है। जैसे हम find में काम करते थे वैसे ही इसमें एलम लिखेंगे, ई एल ई एम। इसमें एक एनोनिमस फंक्शन बनाएंगे, एरो फंक्शन बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे सिंगल आर्ग्यूमेंट को हम चेक कर रहे हैं कि ग्रेटर देन या लेस देन जो भी, तो हमें ब्रैकेट लगाने की नीड नहीं है, अदरवाइज हमें यहाँ पे रिटर्न वैल्यू भी लिखनी पड़ेगी। हम क्या करेंगे अब इसके बाद एलम करके E L E M elem करेंगे और यहाँ पे एरे है तो मेरे को चाहिए ग्रेटर देन फोर से, जो भी ग्रेटर देन फोर है उसका रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन आएगा क्या है, यहाँ findindex क्या आएगा, जो भी ग्रेटर देन फोर है इस एरे में सबसे पहले, यानी फोर के जस्ट बाद में जो आ रहा है वो उसका इंडेक्स आएगा यहाँ पे। एक्चुअल में सारे नहीं आएंगे, जो भी लास्ट में है उसका इंडेक्स आ जाएगा। ठीक है, कैसे, node test dot J S ये चलाया हमने तो क्या आएगा अपने पास, ये रिजल्ट आ जाएगा। टाइम ले रहा है, आ गया। देखो उनसे पे ज़ीरो वन टू थ्री, फोर, फोर पे फाइव है तो फोर आ गया। अगर हम यहाँ पे find करते तो क्या आता हमारे पास, फाइव आता। देखो फाइव आ गया। फोर पोजीशन पे मेरे पास कौन सा है, फाइव है, तो फाइव आ गया, इसीलिए इसीलिए वो फाइव आया था। ठीक है, अगर अब मान लो हमें क्या करना है, किसी ऑब्जेक्ट में से निकालना है, तो ऑब्जेक्ट के लिए क्या करेंगे, इस तरीके से बनाएंगे। नेम ले लेते हैं, इसमें नेम ले लेते हैं अपन एक्स वाई जेड वन और उसकी एज ले लेते हैं, यानी थ्री हो गई। ठीक है, अब मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, इसको क्लिक किया, इसको किया। ठीक है, यहाँ पे मैंने कर दी तीस, यहाँ पे कर दिया मैंने पाँच, यहाँ पे कर दी तेरह, यहाँ पे कर दिया आठ पाँच, यहाँ पे कर दी मैंने तेईस, यहाँ पे कर दिया मैंने वन की जगह टू, और यहाँ पे कर दी मैंने वन सेवेंटी थ्री, यहाँ पे कर दिया मैंने वन। ठीक है, अब मेरे को क्या चाहिए कि जो भी लेस देन है ट्वेंटी थ्री से, मैं कह रहा लेस देन है ट्वेंटी थ्री से जो लेस देन है, लेकिन यहाँ पे ई एल एम काम ही नहीं करेगा। अगर हम इसको अब रन कराने की कोशिश करेंगे तो हमें माइनस वन दे दिया है कि वो कुछ मिला ही नहीं। यहाँ पे किससे कंपेयर करना है उसको, डॉट करते ही एज आया। अब मैं एज से कंपेयर कर रहा हूँ तो एज लिख देंगे। अगर अब देखेंगे तो हमारे पास आया टू आया, यानी कौन से पोजीशन पे है, टू पे, ज़ीरो वन टू, ये तेरह नंबर की एज आ गई। ये हमेशा एरे आपको पता है कि ज़ीरो पोजीशन से स्टार्ट होता है, तो ये क्या दिया हमें, ज़ीरो वन टू हो गया। अगर हम इसको find करते थे तो क्या आता था हमारे पास, वो वैल्यू आ जाएंगी, देखना आ गई, कौन सी है, एक्स वाई जेड फाइव और थर्टीन, ये उसकी वैल्यू आ गई। ठीक है, होप दोस्तों ये वीडियो आपको समझ आया होगा इससे, इस वीडियो से कि findindex क्या होता है और वो क्या रिजल्ट देता है। इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे आने वाली वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे फिर मिलूँगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.